Welcome you guys, it's at twelve o'clock. Video बनाने का पर्पज़ ये है कि काफ़ी सारे लोग मेरे पास आ रहे हैं, उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनके पास अपडेट्स जाते नहीं हैं। उन्होंने एशियन पेंट्स के बारे में पूछा जिसका मैं वीडियो पहले से दे चुका हूँ। तो guys please subscribe my channel before asking any question to me. मैं भी कुछ वीडियोस ऑलरेडी मैं वहाँ पोस्ट कर चुका हूँ। <clears throat> तो मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों ने मुझे भारत डायनामिक्स और manappuramfinance के बारे में पूछा और इन्फोसिस के बारे में पूछा है। तो आज मैं इन तीनों स्टॉक्स के बारे में जल्दी से जल्दी बताऊंगा कि क्या करना है क्या नहीं करना। इन्फोसिस पे आते हैं <clears throat> तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर क्रूड ऑयल बढ़ रहा है, रूप, रुपीस कमज़ोर हो रहा है, डॉलर ऊपर जा रहा है, तो जो आईटी कंपनीज है बेसिकली जो यूएस में ट्रेड करती है उन लोगों को काफ़ी अच्छा फ़ायदा होने वाला है। लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि अभी एट्रिशन चल रहा है आईटी में और उनका मुनाफा वगैरह कम हो रहा है, ठीक है ना। तो मुझे नहीं लगता आईटी इंडस्ट्री का भी सही टाइम है। हालांकि इन्फोसिस एक अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में it's always a good win win condition, but मैं नहीं चाहूँगा कि कोई शॉर्ट टर्म में इसमें इन्वेस्ट करें। So Infosys is a complete no. Now comes to Bharat Dynamics. देखिए जो भारत डायनामिक्स वाला स्टॉक है वो मुझे लगता है कि काफ़ी वॉलेटाइल है, ठीक है ना। तो इसमें रिस्क भी ज़्यादा है और कभी कुछ लोग आके ये भी बोलते हैं कि यार डिफेंस में अभी इंडिया का बहुत ज़्यादा चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, तो हो सकता है कि भारत डायनामिक्स हज़ार चला जाए, बारह सौ चला जाए, बिल्कुल जा सकता है। इनके रिजल्ट्स भी अच्छे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैनिपुलेट होकर बारह सौ चले जाए, लेकिन ये एक रिस्की है क्योंकि ये आपने देखा होगा कि बहुत वॉलेटाइल रहता है। तो अगर आपको इसमें लगाना है तो मुझे लगता है कि कम पैसा लगाएं और लॉन्ग टर्म के लिए लगाएं। <clears throat> अगला आता है manappuramfinance। तो manappuramfinance मुझे लगता है कि आ, ये मूविंग फर्दर हो सकता है 130 140 तक चला जाए in short term to long term, क्योंकि अभी जो भी बैंकिंग के जो स्टॉक हैं, ठीक है ना, वो काफ़ी नीचे जा रहे हैं, क्योंकि अभी काफ़ी सारी यू नो जो अभी भी रिसेशन, रिसेशन तो नहीं बोलूँगा मैं, जो मंदी चल रही है उसकी वजह से बैंकों पे कुछ ज़्यादा स्ट्रेस है, ठीक है ना। तो जो होम लोन की रेटें वगैरह सब बढ़ गई है, तो उस हिसाब से अगर बैंकों का हाल ख़राब है तो एनबीएफसी का हाल कैसे अच्छा हो सकता है, ठीक है ना। तो उसी वजह से मुझे लगता है ये बीटन स्टॉक है, बट मुझे लगता है समवेयर अगर आप होल्ड करें इसको तो कभी भी 120 130 पे आ सकता है। तो गाइस ये थे मेरे एनालिसिस, ये मेरे एनालिसिस मेरे जस्ट व्यूज़ हैं। आप एक बार अच्छे तरीके से research करके आपको जो भी जहाँ पे भी बाई करना है, जो भी करना है आप कर सकते हैं, ठीक है ना।
तो आज के लिए इतना ही, कल देखते हैं, कल मैं कोई वीडियो बनाता हूँ, आपके जो भी कमेंट्स आते हैं, ठीक है ना। गाइस व्हाट्सएप पे कमेंट्स ना करिए, ठीक है ना, क्योंकि मेरे बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप हैं, उसमें मैं देख नहीं पाता हूँ, लेकिन मैं अपने वीडियोस हमेशा देखता हूँ, हमेशा वीडियोस बनाता हूँ। तो अगर आप comment सेक्शन में वीडियोस कुछ करेंगे तो शायद मैं जल्दी से जल्दी वो वीडियो बना सकूँ। तो आज के लिए इतना ही एंड uh, मिलते हैं कल, तब तक के लिए this is Ajay and sign off.